हेलो गाइस, जय हिंद। आज हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं marksheet कैसे बनाते हैं एक्सेल के पेज में। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, marksheet बनाना आज आप सीखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एक्सेल के पेज को यहाँ से ऑन कर लेंगे और यहाँ पे फर्स्ट कॉलम पे जाएंगे और यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे स्टूडेंट नेम, ठीक है, S T U D E N T student name. फिर हम लोग उसका एड्रेस ले लेते हैं या फिर डिटेल्स उसका हम लोग यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने दोस्तों टाइप कर लिया है student name, roll, class, total marks, pass marks, Hindi, English, math, SSC, SC, obtained marks, percentage कितना आया, डिवीज़न कितना हुआ, रैंक कौन सा है और ग्रेड कौन सा है। तो ये सारे चीज़ आज मैं आपको निकालना सिखाऊंगा। अब मुझे करना क्या है कि कर्सर यहाँ पे रखना है और इस एरिया को सेलेक्ट कर लेना है। एरिया को दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद एक बैकग्राउंड कलर दे दे रहा हूँ मैं, यहाँ से एक बैकग्राउंड नॉर्मल दे देता हूँ और टेक्स्ट का कलर यहाँ से मैं चेंज कर लेता हूँ। टेक्स्ट का कलर मैं यहाँ से चेंज कर लिया, ठीक है। टेक्स्ट का सपोज कलर ये मैंने दे दिया और बैकग्राउंड को एक अच्छा सा कलर मैं दे दे रहा हूँ ताकि आपको डिस्प्ले करे। यहाँ से मैंने बैकग्राउंड कलर चूज़ कर लिया। तो दोस्तों ये ऑलरेडी मेरा डिज़ाइन हो चुका है। अब इसमें हम क्या करते हैं, फटाफट स्टूडेंट नेम, रोल, क्लास और टोटल मार्क्स और सारे नंबर्स वगैरह भर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैंने नाम एंट्री कर लिया है। अब मुझे रोल नंबर टाइप करना है, तो चलिए रोल नंबर टाइप करते हैं। जैसे मैंने यहाँ टाइप किया वन और फिर टाइप किया मैंने टू, तो यहाँ पे मुझे टू देना है, टू टाइप किया। अब क्या करेंगे कि दोनों को शिफ्ट के साथ में यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और बटन को लेफ्ट क्लिक के साथ ड्रैग कर देंगे नीचे की तरफ, तो टोटल मुझे यहाँ पे रोल नंबर दिख जाएंगे। क्लास मुझे लिखने हैं सपोज टेंथ, तो टेंथ लिखा मैंने। अब सेम चीज़ मुझे नीचे तक लिखने हैं तो मैं शॉर्टकट क्या अपना करूँगा, तो यहाँ से मैं एरिया को सेलेक्ट करूँगा और एक शॉर्टकट अप्लाई करूँगा जिसका नाम है फिल और डाउन की तरफ, तो ये टोटल में टेंथ टेंथ आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे मुझे टोटल मार्क्स देना है, तो टोटल मार्क्स अगर मैं 500 का ले रहा हूँ तो मैं 500 डाला और सब में सेम डालना है, तो फिर से मैंने यहाँ से एरिया को नीचे की तरफ सेलेक्ट किया और फिल बटन पे गया और यहाँ से डाउन बटन पे क्लिक किया, तो ऑल मार्क्स यानी 500 मेरा आ जाएगा। अब पास मार्क्स भी मुझे सेम डालने हैं, तो पास मार्क्स अगर हर सब्जेक्ट में थर्टी है तो थर्टी यहाँ से डाल लेते हैं और डाउन की तरफ हम एरिया को सेलेक्ट कर लेते हैं पर सब्जेक्ट के हिसाब से। तो यहाँ से मैं डाउन की तरफ सेलेक्ट कर रहा हूँ तो पास मार्क्स यहाँ पे थर्टी आपको शो कर जाएगा पर सब्जेक्ट के हिसाब से। अब यहाँ पे हिंदी इंग्लिश सबका नंबर्स देना है मुझे, तो चलिए हम नंबर फटाफट टाइप कर लेते हैं। चलिए दोस्तों मैंने यहाँ पे टोटल सब्जेक्ट का मार्क्स भी फुलफिल कर लिया है। अब मुझे निकालना है ऑब्टेंट मार्क्स और यहाँ पे निकालना है मुझे परसेंटेज, डिवीज़न, रैंक और ग्रेड। तो चलिए ऑब्टेंट्स निकालने के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे formula is equal to S U M sum use करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे और जितना मार्क्स मुझे जोड़ने हैं उस एरिया को मैंने सेलेक्ट किया यहाँ पे, तो आपको भी सेलेक्ट कर लेना है, यानी एफ टू से लेकर के और जे टू तक ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और इंटर करेंगे तो आपको टोटल मार्क्स यहाँ पे निकल करके आ जाएगा कि आपने टोटल जो है 500 में 376 यानी तीन सौ छिहत्तर नंबर्स लाए। अब आपको यहाँ से प्लस बटन ड्रैग करके नीचे की तरफ खींच देना है तो हर एक स्टूडेंट का आपको ऑब्टेंड मार्क्स निकल करके दिख जाएगा। अब आपको निकालना है परसेंटेज, तो चलिए परसेंटेज निकालते हैं कि तीन सौ छिहत्तर नंबर इन्होंने लाया तो इनका कितना परसेंट मार्क्स हुआ। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इक्वल टू टाइप करेंगे, any formula started with equal sign, आपको हर फार्मूला से पहले इक्वल टू ज़रूर देना है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे ये तीन सौ छिहत्तर जो ऑप्शन 376 लिखा हुआ है इसमें कर्सर रखेंगे, ऑटोमेटिक इसका वैल्यू ले लेगा सेल नंबर यानी के टू। अब क्या करना है, आपको डिवाइडेड बाई का सिंबल देना है और पाँच सब्जेक्ट है तो हम यहाँ पे फाइव लिखेंगे और इंटर बटन प्रेस करेंगे तो ये डिवाइड होकर seven five point two percent ये नंबर्स आ गया। अब आपको कर्सर कॉर्नर में यहाँ पे ले जाना है और लेफ्ट क्लिक के साथ आपको ड्रैग कर देना है नीचे की तरफ, तो टोटल आपका मार्क्स निकल करके परसेंटेज आ जाएगा। अब मुझे निकालनी है डिवीज़न, तो चलिए दोस्तों डिवीज़न निकालते हैं। डिवीज़न हम लोग कैसे निकालेंगे, तो डिवीज़न निकालने के लिए आपको प्रेस करना होगा is equal to. अब डिवीज़न कैसे निकलेगा आपको, तो इसमें बहुत सारे कंडीशंस होते हैं कि अगर किसी भी सब्जेक्ट में 30 से कम आता है तो फेल कर जाएंगे, परसेंटेज अगर आपका 60 के बराबर 60 से ज़्यादा है तो फर्स्ट, 45 के रेशियो में है 45 से बराबर ज़्यादा तो सेकंड, और 30 में है तो आप थर्ड करेंगे और नहीं तो फेल करेंगे। तो चलिए डिवीज़न हम लोग निकालते हैं। डिवीज़न निकालने के लिए टाइप करेंगे इक्वल टू if, हम लोग कंडीशन लगाते हैं इफ़ कंडीशन, ब्रैकेट ओपन करेंगे और लिखेंगे एम आई एन मीन, फिर से ब्रैकेट हम लोग ओपन करेंगे और कहाँ से कहाँ तक, यहाँ हिंदी से लेकर के आपने एस सी तक, यानी ये पांचों सब्जेक्ट में, ठीक है, इस ब्रैकेट को बंद कर देते हैं पांचों सब्जेक्ट लेकर के, लेस देन, लेस देन का सिंबल देंगे और इक्वल टू देंगे। अगर 30 से कम होता है तो कॉमा का सिंबल देंगे और डबल कॉट ओपन लिखें करेंगे और लिखेंगे फेल, डबल कॉट क्लोज कर लेंगे। यानी अगर मिनिमम एफ टू से लेकर के जे टू तक लेस देन थर्टी आता है, यानी इसमें से किसी भी मार्क्स, कोई भी मार्क्स अगर आपको 30 से कम आता है तो आप फेल कर जाएंगे। फिर आप कॉमा देंगे और फिर आप न्यू कंडीशन स्टार्ट करेंगे, नया लॉजिक स्टार्ट करेंगे इफ़ के साथ में, फिर यहाँ से ब्रैकेट ओपन करेंगे। अब मुझे आना है या ऑप्टेंट मार्क में, यानी जो आपका टोटल मार्क्स यहाँ पे जोड़ करके आपने लाया है वो आया है, तो ये है आपका के टू में। तो यहाँ पे हम लोग प्रेस करेंगे इफ़ के टू बारह और बराबर का सिंबल देंगे, ग्रेटर देन इक्वल टू कितना का, साठ का, कॉमा, तो वह व्यक्ति फर्स्ट हो जाएगा। तो डबल कॉट ओपन करेंगे फर्स्ट और एस टी डालेंगे यहाँ से और डबल कॉट को क्लोज करेंगे, फिर देंगे हम लोग कॉमा। फिर आप नया कंडीशन स्टार्ट करेंगे इफ़ ब्रैकेट को यहाँ से ओपन करेंगे, कौन सा, तो यही के टू, फिर से हम लोग लिखेंगे के टू बड़ा और बराबर होगा कितने का, 45 का, कॉमा, तो वह व्यक्ति क्या कर जाएगा स्टूडेंट, सेकंड कर जाएगा। तो यहाँ पे टाइप करेंगे सेकंड और डबल कोट को फिर से क्लोज करेंगे, फिर कॉमा देंगे, फिर नया लॉजिक स्टार्ट करेंगे, इफ ब्रैकेट को ओपन करेंगे, कौन सा, के टू बड़ा और बराबर अगर हो जाता है कितने का, थर्टी का, लास्ट कंडीशन है थर्टी का, तो कॉमा हो जाएगा डबल कॉट और वह व्यक्ति क्या कर जाएगा, थ्री आर डी यानी थर्ड कर जाएगा। तो यहाँ से हम लोग टाइप करेंगे three R D, double quote के अंदर क्लोज करेंगे, फिर हम लोग देंगे कॉमा। अगर इसमें से कुछ नहीं हुआ तो लास्ट में तो वो फेल करेगा ही, तो यहाँ पे फेल डालेंगे, डबल कॉट को क्लोज करेंगे और मैंने ब्रैकेट यहाँ one two three and four चार टाइम यहाँ पे मैंने ओपन किया है, तो चार टाइम ब्रैकेट को मुझे क्लोज करना पड़ेगा और इंटर बटन प्रेस करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे मार्क्स निकल करके उसका डिवीज़न आ जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग कर्सर रखेंगे और नीचे की तरफ ड्रैग कर लेंगे तो टोटल डिवीज़न निकल करके आ गया। देखिए दोस्तों संजोग से टोटल व टोटल मेरा फर्स्ट ही हुआ। अगर मान लिया जाए किसी का डिवीज़न हम यहाँ पे चेंज करते हैं, जैसे 20 नंबर मैंने दिया इसको मैथ में, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ये फेल साबित हो गया। ठीक है, तो चलिए नंबर बढ़ा देते हैं, काहे को फेल करना, तो यहाँ से हम लोग फर्स्ट करा देते हैं। अब मुझे रैंकिंग निकालनी है कि कौन सा स्टूडेंट किस रैंक पे है। रैंक निकालने के लिए हम लोग रैंक फार्मूला यूज़ करेंगे, is equal to R A N K rank, bracket को यहाँ से क्या करेंगे हम लोग ओपन करेंगे। अब ब्रैकेट ओपन करने के बाद आप किस पे रैंक निकालना चाहते हैं, तो चलिए परसेंटेज पे ही निकाल लेते हैं। तो परसेंटेज एल टू में है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर कॉमा का सिंबल देंगे, फिर टोटल एरिया को हम सेलेक्ट कर लेंगे जितना रैंक आपको निकालना है। एरिया सेलेक्ट करने के बाद एफ फोर प्रेस करेंगे, ब्रैकेट को यहाँ से हम लोग क्लोज करेंगे और इंटर बटन प्रेस करेंगे तो दोस्तों इसका पचहत्तर परसेंट नंबर है, जबकि यह तिरहवा रैंक पे है। यहाँ पे कर्सर रखेंगे और सबको ड्रैग कर देंगे दोस्तों तो सबका रैंक निकल कर आएगा। ये फर्स्ट रैंक पे है चार सौ पैंसठ नंबर के साथ तिरानवे परसेंट नंबर है इसका दोस्तों, तो ये फर्स्ट रैंक पे है। तो रैंक हम लोग ला लिए। अब अगर आप ग्रेड लाना चाहते हैं तो चलिए हम लोग ग्रेड निकालते हैं कि A grade, B grade, C grade, यानी जिसका रैंक ज़्यादा है वो ए ग्रेड, फिर सेकंड बी ग्रेड, तो हम नब्बे परसेंट से ऊपर ए ग्रेड, अस्सी से ऊपर बी और सत्तर और सत्तर से ऊपर हम लोग सी रख लेते हैं। ठीक है, तो चलिए ग्रेड निकालते हैं हम लोग। तो ग्रेड दोस्तों हम लोग यहाँ से निकाल रहे हैं, तो चलिए टाइप करते हैं ग्रेड के लिए इक्वल टू इफ ब्रैकेट को यहाँ से ओपन करेंगे। ब्रैकेट ओपन करने के बाद यहाँ परसेंटेज पे ही निकालेंगे, तो परसेंटेज मेरा एल टू में है, तो टाइप करेंगे एल टू बारह और बराबर होगा अगर नब्बे का, यानी नब्बे परसेंट से बड़ा और बराबर होगा, कॉमा और डबल कॉट के अंदर हम कैपिटल ए लिखते हैं, उसको हम ए ग्रेड देंगे, राइट। फिर हम लोग यहाँ से कॉमा देंगे और फिर नया कंडीशन स्टार्ट करेंगे, if bracket L two बड़ा और बराबर अगर हो जाता है आपको 80 का, ठीक है, तो कॉमा हम उसको बी ग्रेड देंगे। बी ग्रेड डबल क्वार्टर से यहाँ पे क्लोज करेंगे, फिर हम लोग देंगे कॉमा, फिर टाइप करेंगे इफ़, ब्रैकेट को ओपन करेंगे, एल टू बड़ा और बराबर हो जाता है अगर 50 का, 50 से ऊपर, तो कॉमा हम उसे सी ग्रेड देते हैं, ठीक है, यानी 50 से ऊपर जो भी बड़ा और बराबर होगा तो उसको हम सी ग्रेड देंगे यहाँ से। और तीन बार मेरा ब्रैकेट ओपन हुआ तो वन टू थ्री, तीन बार ब्रैकेट क्लोज करेंगे यहाँ से, इंटर बटन प्रेस करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे मेरा ग्रेड निकल करके आ जाएगा। अब मुझे क्या करना है, यहाँ से कॉर्नर बनाना है और यहाँ से सबको ड्रैग कर देना है। तो सी सी जो भी जिसका भी रैंक है उसके हिसाब से दोस्तों यहाँ पे रैंक मेरा एक्टिव हो गया। तो जी हाँ दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.